नमस्कार साथियों साथियों आपका हमारे चैनल में हर्दिक स्वागत हैं धनुरासवालों के लिए मार्च 2022 कैसा रहेगा आज इस वीडियो में बताएंगे यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सबसे पहले निवेतन है बिननती है चैनल को सब्सक्र नहीं पूरे च्छै ग्रहों का राज परवर्तन होगा जिसमें च्छै मार्च को गुद्ध कुम्ब राज में प्रवेश करेंगे रवी चौदा मार्च को मीन राज में सोला मार्च को राहू मेश में और वक्री हो जाएंगे इसी प्रकार सोला मार्च को ही केतु तुला राज में प्रवेश कर वक्री होंगे क्योंकि राहू और केतु वक्री चलते हैं बुद्ध फिर 24 मार्च को मीन रास में प्रिवेस करेंगे यानि कि बुद्ध का प्रिवेस मार्च महिने में दो बार है दो बार रास परवर्तन है 31 मार्च को शुक्र कुम रास में प्रिवेस करेंगे तो ग्रहों का राश परवर्तन धनु राश वालों के लिए कैसा रहेगा आज इस वीडियो में बताएंगे साथियों धनु राश का स्वामी गुरु है और गुरु लगनेश और सुखेश होते हुए तीसरे भाव में बैठा है ऐसे में परिवार में सुव समाचारों की तो प्राप्ति होगी होगी साथि साथ पंचम द्रश्टि से विभा इस्थान याई सप्तम भाव को देखने के कारव विभा के योग भी धनु राश के जातकों के बनेंगे भाग का उदय होगा आर्थिक इस्थित मजबूत रहेगी विदेश यात्रा के योग बनेंगे और साथ ही साथ जो है जो काम अभी तक अणके थे अटके थे फसे थे वो भी पूर होने की पूरी पूरी संभावना है शत्रू सोला मार्च तक सांत रहेंगे परेशानी नहीं देंगे लेकिन सोला मार्च के बार जब बिरसब रास से निकल कर राहू कुम मेश रास में प्रिवेस करेंगे तो आईसी स्थितियों में थोड़ा सा जो सिक्षा और प्रतियोगता के छेत्र में हैं धनुरास के जातक वो विशेश ध्यान रखें विशेश सावधानिया रखें विशेश खयाल रखें क्या उपाय करें यह भी वीडियो के इसलमें बताएंगे तबियत के प्रति स्वास्त के प्रति थोड़ा सा सचेत्र हैं खास कर ऐसे में मानसिक दुर्बलता की संभावना ज्यादा है जैसे सिर में चक्कर आ जाना या फिर अपचन की सिकायत हो जाना ऐसे कश्ठ धनुरास के जातकों को हो सकते हैं एक उपाय करें छोटा सा है गाय को केवल गुरुवार के दिन खाने को कुछ न कुछ दान सुरूब दें केला दें गुर चना दें जो आपकी मर्जी हो ज़रूर गाय को खाने को दान में देंगे तो क्रह पीला से धनुरास के जग्तक मार्च महा में बचे रहेंगे वीडियो पसंद आई हो तो शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बहुत बहुत आभाद, बहुत बहुत धन्यवाद